एक प्रॉब्लम है जो बहुत सारे नए यूट्यूबर मुझसे पूछते हैं कि सर देखो हमारे पास कोई Studio नहीं है और भाई हम अपने घर वालों से ये कहेंगे कि हम अपना YouTube चैनल स्टार्ट करेंगे, हमें कुछ पैसे दे दो, हमें एक आलीशान Studio बनवाना है, तो डेफिनेटली वो मना कर देंगे, कहेंगे चल पढ़ाई कर ले या फिर कहीं जाके जॉब कर ले। तो भाई बिना Studio के वीडियो बनाए कैसे? अब पहली बात तो ये सवाल वैलिड है और क्यों ये सवाल आपके दिमाग में आता है इसके बारे में बात करेंगे। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बहुत अच्छी क्वालिटी की वीडियो जो वायरल भी हो सकती है वो आप बिना Studio के स्टार्टिंग में जब आप नए हैं बिल्कुल कैसे बना सकते हैं। वीडियो उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है जो बिल्कुल नया YouTube चैनल अपना बनाना चाहते हैं, YouTube पर कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं। आपको क्या करना है जी, वीडियो को लाइक कर देना है। वीडियो देखने के बाद अगर पसंद आए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि YouTube से रिलेटेड छोटी-छोटी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहती है ताकि आपको YouTube कैरियर में कभी कोई दिक्कत ना हो। बात करते हैं सबसे पहले कि आपके दिमाग में ये चीज आती क्यों है कि भैया बिना Studio तो वीडियो बन ही नहीं सकती। उसका रीजन ये है कि देखिए बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, इंक्लूडिंग मी हो गया, कोई भी बड़ा-बड़ा यूट्यूबर है, बड़े से मतलब पुराना यूट्यूबर है जो काफी टाइम से काम कर रहा है। अब काफी टाइम से अगर वो काम कर रहा है तो डेफिनेटली उसने अर्न भी किया है और पैसे कमा के वो क्या करेगा भाई, अपना Studio इंप्रूव करेगा और उन लोगों की वीडियोस आप देखते हैं। तो आपको क्या लगता है कि यार Studio तो सबके पास है, मेरे पास Studio नहीं तो मेरी वीडियो कौन देखेगा? ये एक दिमाग में चीज आती है और आपको लगता है मेरे पास Studio नहीं है तो मैं वीडियो बनाऊं कैसे। और वहीं पे आप ये भूल जाते हैं कि जिन यूट्यूबर्स को देखकर आप इंस्पायर हो रहे हैं उन्होंने भी विदाउट Studio ही शुरू किया था। सबने जीरो से शुरुआत करी है। मेरी भी आप पुरानी वीडियो देखोगे, मैंने भी बिना Studio के स्टार्ट किया था। आज बात अलग है कि मेरे पास Studio है और एक मैं नया Studio और बना रहा हूं जो आपको जल्दी नेक्स्ट मंथ मिलने वाला है, वो इससे भी बड़ा होगा। तो कभी भी इंस्पायर जरूर होइए, बट ये मत समझिए कि यार इसके पास तो Studio है, इसको तो आएगा, व्यूज आ रहा है, मुझे नहीं आएगा व्यूज क्योंकि भाई मेरे पास तो Studio नहीं है। स्टार्टिंग में सब बिना Studio स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग में किसी को व्यूज नहीं आता है। बहुत कम ऐसे कोई चांसेस होते हैं कि स्टार्टिंग में वीडियोस वायरल हो जाती है, तो उसकी टेंशन आप छोड़ दीजिए, वो दिमाग में लाइए ही मत। अब बात आती है, लेकिन आपको बढ़िया क्वालिटी का कंटेंट तो देना ही पड़ेगा, वरना ऑडियंस देखेगी क्यों? क्योंकि ऑडियंस के लिए आप भी फ्री में कंटेंट दे रहे हो और पुराना यूट्यूबर भी फ्री में दे रहा है जिसके पास Studio है, तो अच्छी क्वालिटी का कंटेंट देख लेगा। लेकिन कुछ ऐसे हैक्स है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो मैंने भी यूज किए हैं जब मेरा स्टार्टिंग फेज चल रहा था, और जितने भी स्टार्टिंग के यूट्यूबर होते हैं वो यूज करते हैं। देखिए वीडियो के अंदर आपको लगता होगा कि वीडियो क्वालिटी बहुत काम की होनी चाहिए, बट ऐसा नहीं है। वीडियो क्वालिटी से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है जी माइक से। अगर आपकी वीडियो में ऑडियो अच्छी नहीं होगी तो डेफिनेटली लोग आपकी वीडियो को स्किप कर देंगे और एल्गोरिदम को मैसेज जाएगा कि वीडियो में कुछ अच्छी जानकारी नहीं है, कुछ अच्छी बात नहीं है, और वीडियो वहीं पर ही बैठ जाएगी। तो आप क्या करें, ऑडियो का ध्यान रखें। ऑडियो के लिए आपको एक माइक लेना ही पड़ेगा और वो माइक आप ज्यादा महंगा मत लीजिए। अगर आपका बजट पांच सात सौ रुपए का ही है तो आप एक बोया माइक ले लीजिए, वो सबसे बेस्ट है और आज भी बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर भी बोया माइक का इस्तेमाल करते हैं।
फिर भी आपको लगता है कि नहीं भैया बोया माइक में तार उलझने की बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि उसकी तार बहुत बड़ी आती है और आपका थोड़ा सा बजट ज़्यादा दो ढाई हज़ार रुपये का, तो आप दो तीन हज़ार में आजकल वायरलेस माइक भी काफ़ी अच्छे आ जाते हैं, वो भी आप रिसर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, वो भी आप ले सकते हैं। चाहे आपके पास आईफोन हो, चाहे आपके पास टाइप सी का एंड्रॉइड फोन हो, दोनों के लिए अडेप्टर आता है और दोनों में वो लग जाते हैं। तो मेरी तो ये है कि आप बोया से स्टार्ट करें, लेकिन आप नहीं करना चाहते, बहुत सारी मोबाइल में बोया कनेक्ट भी नहीं होता, तो आप दो ढाई हज़ार रुपये का माइक लेके स्टार्ट कर सकते हैं, जिससे आपकी ऑडियो क्वालिटी तो कम से कम बेटर हो जाए। अब बात आती है कि मान लो ऑडियो क्वालिटी थोड़ी बेटर तो होगी माइक से डेफिनेटली, लेकिन आप उसके बाद ऑडियो की एडिटिंग भी थोड़ी बहुत सीख ले। बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन जैसे लेक्सिस ऑडियो एडिटर है, उससे आप ऑडियो में थोड़ी सी और जान डाल सकते हैं। अगर आपकी ऑडियो काफी अच्छी होगी तो लोग हंड्रेड परसेंट आपकी वीडियो को देखेंगे। इसके बाद आती है एडिटिंग। देखिए एडिटिंग अगर आप अच्छी सी सीख लेते हैं, चाहे भले आप मोबाइल से करें, बहुत सारे किने मास्टर है, वीएन है, ये वीएन तो बहुत बढ़िया है, इससे आपको काफी सारा अच्छा एडिटिंग करने को मिल सकता है। इस तरह की जो फ्री एप्लीकेशन है उससे आप जो है एडिटिंग करना सीख लें और वीडियो को थोड़ा अच्छे से एडिट करें। आजकल का जो जमाना है वो लॉन्ग शॉर्ट्स का नहीं है। आजकल ना ऐसा जब भी आप किसी भी कैटेगरी की वीडियो बनाए थोड़ा शॉर्टकट रखें वीडियो को, मतलब कि थोड़ा चेंज होता रहे स्क्रीन पे जो भी चल रहा है विजुअल वो चेंज होता रहे बार बार, तो ऑडियंस का ध्यान जो है वो ऐसा नहीं लगता कि ऑडियंस बोर हो रही है, अगर वो बोर होगी तो स्किप कर देगी। तो आपको ये थोड़ा सा टेक्निकली पार्ट को थोड़ा लर्न करना पड़ेगा, ऑडियो एडिटिंग पे थोड़ा काम करना पड़ेगा, वीडियो एडिटिंग पे काम करना पड़ेगा। अब बात आती है वैसा रिकॉर्ड कैसे करें। तो देखिए सिंपल सी बात है, अगर आपके पास कोई ऐसा घर में एक कमरा है, नॉर्मल सा कमरा है जिसमें आप लग सकता है कि आपको यार मैं वीडियो बना सकता हूँ, तो उसमें आप चाहें तो देखिए शुरू में आपको कोई Studio तो बनाना नहीं है, ना Studio की लाइट खरीदनी है, ठीक है। अगर कमरे में आपको शूट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो वहां पे आपको दो दिक्कतें आ सकती है, वो मैं आपको पहले बता देता हूं। एक दिक्कत यह आ सकती है कि जब भी आप रिकॉर्ड करेंगे आपकी आवाज में गूंज आएगी, एको जिसको बोलते हैं, एको आएगी, गूंज आएगी। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं आप, स्टार्टिंग में कोई भी एको स्टिक वगैरह मत लगाइए, आप पर्दे वगैरह लगा दीजिए या कमरे को कुछ भर दीजिए, उसमें गत्ते वगैरह लगा दीजिए, उससे भी आपकी एको खत्म हो जाएगी। तो वो यूज कर सकते हैं सस्ते में। और अगर लाइट आपके पास बिल्कुल कम है उस रूम के अंदर, तो आप क्या कर सकते हैं, रूम में सामने की तरफ और साइड में ट्यूबलाइट्स लगवा सकते हैं। ये जो एलईडी ट्यूबलाइट्स आती है थर्टी वॉट की आती है, ज्यादा महंगी नहीं आती, दो तीन सौ रुपए की आती है, ये आप लगवा लेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास इतना भी पैसा नहीं है कि भैया लाइट नहीं लगवा सकते, घर वाले कहेंगे भैया क्या चारों तरफ लाइट लगा रहा है, ट्यूबलाइट लगा रहा है, ये सब मत कर, तो आप क्या कर सकते हैं, छत पर जाकर वीडियो बना सकते हैं। छत पर जाकर वीडियो बनाने से भैया बहुत लोगों ने अपने चैनल शुरू किए हैं, लिटरली बता रहा हूं, आप बहुत सारे चैनल देख सकते हैं जो आज काफी बड़े-बड़े, उन्होंने छत पर ही वीडियो बनाई और वहीं से शुरू बात की है, तो वो आप कर सकते हैं। और अगर आप छत पर भी नहीं बना सकते और आपको लगता है कि भाई साहब मैं बना तो घर में सकता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे घर के बाहर ही रोड है और बहुत ज्यादा ट्रैफिक वगैरह रहता है दिन में, तो आप नाइट में वीडियो बना सकते हैं। जी हाँ भाई साहब, नाइट में आपको उठना पड़ेगा। बहुत सारे लोग हैं जो नाइट में वीडियो बनाते हैं क्योंकि उनके साथ ऐसी प्रॉब्लम है, तो आप नाइट में वीडियो बना सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि यार मेरे घर में कोई ऐसी जगह है, हम लोग गाँव में रहते हैं सपोज, गांव में रहते हैं तो गांव में तो क्या आप खेत वगैरह पे जा सकते हैं, वहां पे जो अपन जो खुला एरिया होता है जहाँ पे पेड़ होते हैं, फसल होती है, वहां पर भी आप वीडियो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो बैकग्राउंड भी काफी बढ़िया होते हैं, वो काम भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप सनलाइट में वीडियो बना सकते हैं। मेरी अगर बात करूं तो मेरी स्टार्टिंग की वीडियो आप देखें, मैं एक दोस्त के घर पे, उसके घर में एक चौक था और वहां चौक पे जाके उसके मम्मी पापा जॉब पे चले जाते थे और मैं वहां पे ही वीडियो बनाता था सनलाइट के अंदर। तो आप सनलाइट में भी वीडियो बना सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि नहीं यार मेरे को बैकग्राउंड तो ये वाला नहीं चाहिए जो मेरे पास है, मान लो आपका ये देखो वैसे तो मैं ये कहूंगा कि अगर आपका बैकग्राउंड बिल्कुल ही खराब है, आपको लगता है कि यार मैं तो बहुत ही ज्यादा गरीब सा हूं और मेरे पास तो कुछ भी नहीं है और भैया मैं तो ये बैकग्राउंड बिल्कुल बेकार सा है, तो मैं गारंटी से कह रहा हूं आप उसी बैकग्राउंड पर वीडियो बनाइए, क्योंकि जब आप उसी बैकग्राउंड पर वीडियो बनाएंगे तो लोग आपसे इंस्पायर होंगे। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिन्होंने अपना जो रियल बैकग्राउंड है वही दिखाया और धीरे-धीरे पैसा कमा के भाई उन्होंने घर वर सब ले लिए, सब चीज चेंज कर ली। तो ये सब चीज भी आप कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, तीन चार सौ रुपए का कोई ग्रीन पर्दा खरीद सकते हैं और ग्रीन पर्दे पे आप सनलाइट में शूट करके क्रोमा भी काट सकते हैं, उससे भी आपको डेफिनेटली फायदा होगा। तो कुल मिला के यूट्यूब पे अगर आप शुरुआत करना चाहते हो तो Studio की कोई जरूरत नहीं है, बस आपको थोड़ी एडिटिंग अच्छी आनी चाहिए, एक माइक होना चाहिए आपके पास और ऑडियो क्वालिटी थोड़ी सी बेटर आपको करनी आनी चाहिए, थोड़ी बहुत एडिटिंग। बाकी बैकग्राउंड वगैरह से कोई मतलब नहीं होता, आपका जो कंटेंट है वही डेफिनेटली किंग होता है। जब आपका कंटेंट लोगों को पसंद आएगा और अगर आपके पास खराब बैकग्राउंड है, मान लो ईंटों का बैकग्राउंड है, कोई प्लास्टर वगैरह नहीं हो रहा, आप वहीं से बनाइए तो लोग आपसे जरूर इंस्पायर होंगे और आपको सपोर्ट करेंगे। इससे आपको डेफिनेटली फायदा होगा, नुकसान कुछ भी ना होगा। बस आपके अंदर जो झिझक है उसको आपको खत्म करना है। ये वीडियो उसमें थोड़ी सी हेल्प आपकी कर सकती है, इसीलिए मैंने वीडियो बनाई है। अगर आपको पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।